नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व तुला राशि के लिए वर्ष 2023 का राशिफल। सबसे पहले मैं अपने नए दर्शकों को बता दूँ कि धनु लगन व तुला राशि का क्या अर्थ है। आपकी जन्म कुंडली में जो पहला भाव होता है इसे लगन कहते हैं। अगर यहाँ पर नौ नंबर का अंक लिखा है, इसका अर्थ है आपका धनु लगन है। चंद्रमा लाभ भाव में बैठा है सात नंबर में, इसका अर्थ है आपकी तुला राशि है। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर धनु लगन व तुला राशि का बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वर्ष 2023 में जो चार बड़े ग्रह हैं, शनि, गुरु, राहु और केतु राशि परिवर्तन बदल रहे हैं, वो धनु लगन व तुला राशि के लिए क्या इफेक्ट देने वाले हैं, कितने नेगेटिव है, कितने पॉजिटिव है और वर्ष भर उनको, उनके लिए वर्ष 2023 कैसा जाने वाला है। सबसे पहले हम चार बड़े ग्रहों की बात करें। वर्ष का जब आरंभ होगा तो धनु लगन से दूसरे भाव में मकर राशि में शनि महाराज विद्यमान होंगे। 17 जनवरी 2023 को शनि महाराज कुंभ राशि में आ जाएँगे, यानी आपके धनु लगन से तीसरे भाव में आ जाएँगे। शनि महाराज तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव का हमेशा ही शुभ फल देते हैं। तो यानी ये तय हो गया कि 17 जनवरी 2023 से जब से शनि महाराज कुंभ राशि में आएँगे और वो मार्च 2025 तक कुंभ राशि में रहेंगे, वो धनु लगन के लिए पॉजिटिव बात है। कैरियर के हिसाब से हर तरह की ग्रोथ देंगे शनि महाराज, तीसरे भाव में शुभ फल देते हैं। अब बात करें देवगुरु बृहस्पति की। वर्ष का जब आरंभ होगा तो आपके लग्नेश गुरु आपके चौथे भाव में स्वराशि के होंगे, लेकिन 21 अप्रैल 2023 को लग्नेश गुरु आपके पंचम भाव में आ जाएँगे मेष राशि में, जहाँ उनकी राहु के संग युति हो जाएगी। गुरु जो है दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारहवें भाव का हमेशा शुभ फल देते हैं। तो गुरु यहाँ पे पंचम भाव में आ जाएँगे, जहाँ से वो लगन को देखेंगे। लग्नेश की लगन पर दृष्टि होगी और लग्नेश की भाग्य भाव पर भी और लग्नेश की लाभ भाव पर भी दृष्टि होगी। यानी गुरु बहुत अच्छी पोजीशन में आ गए। यानी धनु लगन में ये बात तय हो गई कि शनि भी पॉजिटिव और गुरु भी पॉजिटिव। और 30 अक्टूबर 2023 को राहु भी राशि परिवर्तन करेंगे, क्योंकि वक्री ग्रह है इसलिए उल्टा चलते हैं, इसलिए वो मेष राशि को छोड़कर मीन राशि में पीछे की तरफ जाएँगे और आपके चौथे भाव में राहु आ जाएँगे और दशम भाव में केतु आ जाएँगे 30 अक्टूबर 2023 से। ये तो चार बड़े ग्रह आपकी राशि बदल रहे हैं, जिसमें शनि गुरु बिल्कुल पॉजिटिव हैं और राहु और केतु भी केंद्र में हैं। केंद्र में राहु और केतु नेगेटिव नहीं होते और वो किसी प्रकार के परिवर्तन का संकेत दे रहे हैं। अब हम तुला राशि की बात करें तो तुला राशि में जब वर्ष का आरंभ होगा तो शनि महाराज मकर राशि में चौथे भाव में होंगे और 17 जनवरी के बाद वो पंचम में आ जाएँगे कुंभ राशि में अपनी मूल त्रिकोण में, जहाँ से उनकी सप्तम भाव पर, लाभ भाव पर और धन भाव पर दृष्टि होगी।
पंचमेश की लाभ भाव पर और धन भाव पर दृष्टि एक शुभ संकेत है। और देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो वर्ष के आरंभ में वो छठे भाव में होंगे मीन राशि में, लेकिन 21 अप्रैल से वो आपके सप्तम भाव में आ जाएँगे, जहाँ से उनकी लगन पर और लाभ भाव पर दृष्टि हो जाएगी। यानी शनि और गुरु दोनों आपके लाभ भाव को देखेंगे तुला राशि से। और वर्ष के आरंभ में आपका लगन और सप्तम भाव राहु केतु के अक्ष में होगा। और 21 अप्रैल 2023 से 30 अक्टूबर 2023 तक आपके सप्तम भाव में गुरु व राहु की युति रहेगी। और 30 अक्टूबर को जब राहु राशि बदलेंगे तो वो मेष राशि को छोड़कर मीन राशि में आपके छठे भाव में आ जाएँगे और केतु द्वादश में आ जाएँगे। छठे भाव में राहु अच्छा फल देते हैं। यानी धनु लगन से भी काफी हद तक ग्रहों की स्थिति अच्छी बनी हुई है। शनि गुरु पॉजिटिव बने हैं, तुला राशि से गुरु पॉजिटिव बने हैं, शनि की सप्तम पर दृष्टि कैरियर के लिए शुभ है। तो इस तरीके से यानी धनु लगन व तुला राशि के अगर आप जातक हैं तो वर्ष 2023 के लिए आप एक भाग्यशाली जातक हैं और ये वर्ष आपके कैरियर के हिसाब से एक नया मापदंड स्थापित करेगा आपके लिए। अगर आपकी दशाएँ अच्छी हुई तो ये कैरियर ये वर्ष निश्चित रूप से आपके लिए बढ़ना बढ़िया जाने वाला है। अगर आपकी गुरु की, मंगल की या सूर्य की या बुध की दशा या अंतर्दशा हुई तो ये कैरियर आपके लिए बहुत बढ़िया जाएगा इस वर्ष। अब हम बात करते हैं कैरियर में इस वर्ष क्या मिलने वाला है। मेरा मानना है कि अगर आप धनु लगन व तुला राशि के जातक हैं तो इस वर्ष आपको नई अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं, कैरियर को लेकर नए अवसर मिल सकते हैं। अगर आप लंबे समय से किसी अच्छे स्टेटस की जॉब की तलाश में थे तो आपकी जॉब की तलाश पूरी हो सकती है। और अगर आप लंबे समय से बेरोजगारी का सामना कर रहे थे तो ये वर्ष ऐसा है कि आपको नौकरी भी मिल सकती है। पर नौकरी मिलने के लिए जरूरी है कि आपकी कुंडली में गुरु की, मंगल की, सूर्य की या बुध की दशा या अंतर्दशा चलनी चाहिए या किसी ऐसे ग्रह की दशा या अंतर्दशा होनी चाहिए जिसका आपके सप्तम या दशम भाव से संबंध है। कोई ऐसा ग्रह जो आपके सप्तम में बैठा हो या आपके दशम भाव पे दृष्टि दे रहा हो, वो ग्रह आपको इस वर्ष नौकरी दिला सकता है। इस वर्ष आपकी प्रमोशन की भी संभावना बनती है। साथ ही साथ 30 अक्टूबर के बाद आपके ट्रांसफर की भी संभावना बन रही है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो 30 अक्टूबर के बाद आपका ट्रांसफर भी हो सकता है। अगर आप व्यापार में हैं तो मेरे हिसाब से ये वर्ष व्यापार में कुछ नया काम शुरू करने का है। इसमें आप कोई नया निवेश करते हैं तो फ्यूचर में आपको फायदा होगा। सबसे पॉजिटिव बात, इस वर्ष मिलेगा आपको भाग्य का साथ, और भाग्य का साथ मिलने का अर्थ यह है कि हम जो भी मेहनत करेंगे हमें उसको पूरा लाभ मिलेगा। जो संतान प्लान करना चाहते हैं वो संतान प्लान कर सकते हैं। संतान से जुड़ी खुशखबरी मिल सकती है। संतान से जुड़ी चिंता आपकी इस वर्ष दूर होगी। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा समय है। विद्यार्थियों को इस समय का इस्तेमाल करना चाहिए, बशर्ते अगर आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं या कोई रिसर्च वर्क कर रहे हैं, प्रतियोगिता परीक्षा के लिए तैयार हो रहे हैं तो लग के पढ़ाई कीजिए, इससे बेहतर समय आपको नहीं मिलेगा।
और जो अपने विवाह के लिए कोशिश कर रहे थे, उनका इस वर्ष विवाह होने की भी संभावना है। हाँ, एक बात का ध्यान रखिए कि तुला राशि से सप्तम भाव में 21 अप्रैल 2023 से 30 अक्टूबर 2023 तक गुरु और राहु का चंडाल योग रहेगा। सप्तम भाव में षष्ठेश गुरु रहेंगे राहु के साथ, जो दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार का तनाव का संकेत है। उसके लिए मैं आपको उपाय के तौर पे कहना चाहती हूँ कि आप एक तो रोज पूजा के समय एक माला फेर सकते हैं, सर मंगल मंगलाय शिवे सवा साधिके शरणाय त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमस्ते। सर मंगल मंगलाय सवा साधिके शरणाय त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमस्ते। और जो महिला महिला जातिका है वो उपाय के तौर पर हर मंगलवार को, हर शनिवार को शाम के समय जब सूर्यास्त हो जाए, चमेली के तेल का दीपक जलाकर अगर सुंदरकांड का पाठ करती हैं तो उससे भी दाम्पत्य जीवन में आसानी रहेगी। गाय की सेवा करिए, गाय को भीगी हुई चने की दाल गुरुवार को खिलाइए, उससे भी आपका दाम्पत्य जीवन में बढ़ोतरी होगी। और आप चाहें तो किसी तीन गुरुवार लगातार किसी सुहागन स्त्री को सुहाग सामग्री भी दे सकते हैं, उससे भी दाम्पत्य जीवन के तनाव में कमी आएगी। धनु लगन व तुला राशि के वो जातक जो विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए उनको इस वर्ष अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। ये वर्ष ऐसा है कि गुरु दोनों ही कुंडलियों में धनु लगन व तुला राशि से गुरु आपके इच्छा पूर्ति के भाव को देख रहा है। गुरु एक ऐसा ग्रह है जिसका सब जो धन का कारक माना जाता है और, और सबसे शुभ ग्रह है कुंडली का, देवताओं का स्वामी है गुरु। ऐसी स्थिति में गुरु जैसे ग्रह का आपकी इच्छा पूर्ति के भाव को देखना इस बात का संकेत है कि अगर आप धनु लगन व तुला राशि के जातक हैं तो हो सकता है वर्ष 2023 में आपकी कोई ऐसी इच्छा की पूर्ति हो जाए, आपकी ऐसी कोई मनोकामना पूरी हो जाए जो आप लंबे समय से पूरी करना चाहते थे। साथ ही ये वर्ष आपके लिए सोशल कनेक्टिविटी का रहेगा। जो आपके मित्र हैं, सहयोगी हैं, सोशल कॉन्टैक्ट्स हैं, जो आपका समाज में जो लोगों से उठना बैठना है, वो सामाजिक संपर्क इस वर्ष आपके बहुत काम आएंगे। एक सावधानी कि वर्ष के मध्य में शनि महाराज वक्री रहेंगे जुलाई से अक्टूबर 2023 के बीच में। ध्यान रखिएगा, जब शनि महाराज वक्री रहते हैं तो कुंडली में नेगेटिविटी बढ़ती है, काम की गति धीमी हो सकती है, आप काम में कुछ बाधा का अनुभव कर सकते हैं। तो मैं उसमें राय दूंगी कि दो, दो सावधानी रखिएगा। एक तो व्यापार में किसी प्रकार का जोखिम लेने से बचिएगा जुलाई से अक्टूबर 2023 के बीच में। साथ ही अपने कैरियर से जुड़ी सावधानी की कार्यस्थल पर सावधानी और जॉब बदलने का विचार मत करिएगा जुलाई से अक्टूबर 2023 के बीच में। तो मेरा ये मानना है कि धनु लगन व तुला राशि के लिए वर्ष 2023 बहत्तर परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। बहुत अच्छी परसेंटेज है, वो इस बात का संकेत दे रही है कि गोचर तो आपके लिए शानदार बन के आया है। अगर आपकी कुंडली की दशाएं भी अच्छी हुई कि गुरु की, सूर्य की, मंगल की, बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो निश्चित रूप से ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व तुला राशि के लिए वर्ष 2023 बहत्तर परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।